हेलो गाइज, मैं कुणाल स्वागत करता हूं आप लोगों को मेरा छोटी सी यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड देखिए, मेरे पास एक चार्जर है जो कि है ख़राब पड़ा हुआ था, तो इसको भी फेंक दिया था कोई, तो मैं इसको निकाल के लेके आया कि इसको ठीक करते हैं, आप लोगों को दिखाते हैं। तो चलिए फ्रेंड, ये सैमसंग का ओरिजिनल चार्जर है, यानी कि इसका जो कीमत है 500 से 600 रुपया तक आएगा, लेकिन इसको फेंका हुआ था कचरा में, तो मैं आप लोगों को इसको ठीक करके दिखाऊंगा इसका क्या प्रॉब्लम हुआ है, आप लोग को बताने वाला हूँ। देखिए अभी इसको चार्जिंग पे लगाया हूँ, लेकिन ये जो मोबाइल है इसका लाइट ग्लो नहीं हुआ। मैं दबाए तो ये ग्लो हो रहा है, लेकिन ऐसा चार्जिंग नहीं हो रहा है इसमें। तो देखिए इसको निकाल देते हैं, कुछ भी इसका आउटपुट नहीं निकल रहा है। मैं आप लोगों के पास पूरे के पूरा चेकिंग करके बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड वीडियो में आप लोग कंटिन्यू बने रहिए लास्ट तक। और ये जो मोबाइल Adapter है इसको आप लोग ठीक कैसा करें आप लोग को पूरा जानकारी मिल जाएगा। तो देखिए फ्रेंड, इसको पहले खोल देना है, उसका कवर कवर खोलने में थोड़ा दिक्कत हो सकता है फ्रेंड, उसको अच्छे तरीके से चाकू में टेस्टर में खोलना है। तो खोलने के बाद देखिए ये जो इनपुट है ये साइड में देखिए ये 230 वोल्ट इनपुट एसी लाइन है, और ये देखिए ये साइड देखिए ये 5 वोल्ट आउटपुट है, जिधर से हमारा वायर जाके सीधा हमारा यूएसबी पिन में जुड़ा है। देखिए तो इसमें पहले क्या करना है फ्रेंड, इसको चेकिंग करने के लिए ये जो दो वायर मेरे को एक्स्ट्रा लगाना पड़ेगा, क्योंकि अभी सीरीज बोर्ड में मैं टेस्टिंग करने वाला हूँ। अभी इसका अंदर क्या फॉल्ट है आप लोगों को मैं चेकिंग करने के लिए ये दो वायर एक्स्ट्रा मैं जोड़ दिया हूँ। अभी इसको सीरीज बोर्ड में लगाने वाला हूँ, इसके साथ टॉप भी कनेक्शन कर दिया हूँ। तो देखिए एक न्यूट्रल में और ये देखिए लाइन पे एक लगा दिया हूँ। इसका देखिए ये टॉप है, टॉप को मैं क्या करता हूँ देखिए आपके सामने दिखाता हूँ। ये सीरीज बोर्ड में पहले कोई भी सर्किट हो फ्रेंड, आप लोग को सीरीज बोर्ड में पहले टेस्ट करना है, डायरेक्टली ये पैरेलल में कनेक्शन नहीं करना है, क्योंकि ब्लास्ट भी हो सकता है, तो सर्किट भी जल सकता है, किधर शॉर्ट सर्किट हो सकता है, तो इसलिए आप लोग सीरीज में लगाना है। तो देखिए अभी ये बोर्ड में हमारा करंट आया है, मैं स्विच ऑन कर दिया हूँ। फ्रेंड आप लोगों को मल्टीमीटर में मैं अभी टेस्ट करके भी बता देने वाला हूँ कौन सा जगह पे ये जो हमारा सप्लाई है ब्रेक हो चुका है। तो देखिए पहले तो मैं ये डीसी ट्वेंटी वोल्ट में लगा देता हूँ। देखिए ये डीसी में लगाया हूँ मल्टीमीटर को। उसके बाद देखिए मैं फाइव वोल्ट चेक करने वाला हूँ, तो ये डीसी ट्वेंटी वोल्ट में लगाया हूँ। अगर इससे ज़्यादा अगर आप लोगों को वोल्ट चेक करना है तो आप लोग दो सौ या दो हज़ार ऐसा कुछ लगा सकते हैं। तो देखिए पहले मैं फाइव वोल्ट चेक करूँगा, इसके बाद देखिए फाइव वोल्ट नहीं है तो मैं दूसरा कुछ जगह पे चेक करने वाला हूँ। तो देखिए इधर फाइव वोल्ट आ ही चुका है, तो आ ही चुका है मतलब कि ये जो वायर है इसका ही कुछ फॉल्ट हो सकता है फ्रेंड। ज़्यादा देर के ये जो वायर है ये वायर को मेल्ट हो सकता है या किधर कटिंग हो सकता है। तो देखिए इधर थोड़ा कटिंग जैसा है, चूहे ने कट कर लिया, ये ज़्यादा देर के ख़राब नहीं होता है ये वायर, तो फिर भी ये वायर को अच्छा तरीके से चेक करना है। तो देखिए फ्रेंड ये वायर में एक जगह पे देखिए ये कटा हुआ है, तो इसलिए इसको जो सप्लाई नहीं जा रहा था तो इसीलिए इसको फेंक दिया गया था ये चार्जर को। तो आप लोग का घर में भी ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है, आप लोग को थोड़ा देखना है ऐसा। ये चार्जर का जो प्राइस है ये 500 से 600 रुपया हो सकता है। तो देखिए ये ओरिजिनल चार्जर है, उसका वायर देखिए ये चूहे ने कटिंग कर लिया है।
तो फ्रेंड इसको मैं क्या करता हूँ, देखिए इधर कटिंग कर देता हूँ, क्योंकि ये बीच में से वायर जोड़े तो ये फिर से खुल जाएगा। तो इसमें से देखिए ये टॉप जैसा लगा था, इसको मैं खोल देता हूँ डायरेक्टली। और जो यूएसबी वाला पिन था जिसको मैं पे अभी निकाला हूँ, उसको सोल्डिंग जैसा करके कटिंग करके उसको लगा देना है। देखिए इधर ग्राउंड और पॉजिटिव आप लोग को चेकिंग कर लेना है मल्टीमीटर में। उसके बाद देखिए जो टुकड़ा वायर था उसी को आधा में से निकाल के उसको सोल्डिंग कर दे रहा हूँ आप लोग के लिए दिखाने के लिए। आप लोग नया वाला भी वायर ला के यूएसबी वाला वायर दस रुपया लेता है, उसको आप लगा सकते हैं फ्रेंड। तो देखिए आउटपुट में मैं लगा दिया हूँ। फ्रेंड देखिए इसको अच्छा तरीके से सोल्डिंग कर दिया हूँ, जो पॉजिटिव नेगेटिव जो वायर था फाइव वोल्ट का। उसके बाद देखिए इसको थोड़ा टेस्टिंग करता हूँ, पहले सीरीज बोर्ड में टेस्टिंग करता हूँ, जो टॉप था उसको लगा दिया हूँ बोर्ड में। उसके बाद देखिए इधर जो यूएसबी लगाने के बाद ये हमारा पॉइंट जो है अभी आ रहा है। तो छोटा छोटा प्रॉब्लम की वजह से हम लोग क्या करते हैं, अक्सर चार्जर को फेंक देते हैं जो ओरिजिनल कीमती चार्जर होता है। तो फ्रेंड आप लोग का घर में भी ऐसा अगर चार्जर होता है तो आप लोगों को अच्छा तरीके से इसको चेकिंग करना है और चेकिंग करके देखना है उसका कुछ फ्यूजेबल रजिस्टर गया है और कुछ छोटा मोटा चीज़ गया है तो उसको आप लोग ठीक कर लेना है फ्रेंड, क्योंकि आपका बहुत ही कीमती चीज़ आपका घर में बच जाएगा। नहीं तो आप लोग का कोई भी इसको ख़राब सोच के कोई फेंक देगा तो इसको ये वेस्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड देखिए ये वायर को ऐसा गेंद मार लेना है क्योंकि हमारा वायर थोड़ा सा छोटी हो गया है, तो दिक्कत कुछ भी नहीं है फ्रेंड। उसके बाद देखिए उसका जो ढक्कन है उसको लगा के इसको सुपर ग्लू कुछ फेविक्विक जैसा ग्लू दे देना है, क्योंकि ये सुपर ग्लू में ये चिपका हुआ था, मैं निकलने के टाइम में थोड़ा दिक्कत हुआ। तो फ्रेंड ये पहले सीरीज बोर्ड में मैं टेस्ट करके बताया था, अभी डायरेक्ट देखिए चार्जर को फिट करके पैरेलल कनेक्शन में फाइव पिन सॉकेट में इसको टेस्ट करके आप लोगों को बताने वाला हूँ। देखिए ये अभी यूएसबी लगाने वाला हूँ, ये लगाने के बाद देखिए ये चार्जिंग हो रहा है, आप लोग देख सकते हैं। तो फ्रेंड आज का वीडियो आप लोग को कैसा लगा, अच्छा लगा तो आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए फ्रेंड। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं और एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।